हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि एक दिन पहले कोई पार्टिकुलर STOCKS आपका ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। अगर किसी STOCKS में हमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है तो उसका आइडिया हमें पहले से पता चल जाएगा, उसके लिए हम पहले से खुद को तैयार कर सकते हैं, वो STOCKS हमारे वॉच लिस्ट में रहना चाहिए। तो ये सब काम आप कैसे एक दिन पहले कर सकते हैं वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ और इस तरह का क्रूशियल इन्फॉर्मेशन आपको कोई नहीं देगा। तो इसलिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम एक दिन पहले पता कर सकते हैं कि कोई पार्टिकुलर STOCKS आपका ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका टाटा एलेक्सी का चार्ट है, 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। अब 15 मिनट टाइम फ्रेम को यूज करते हुए आप यहाँ पे इंट्राडे में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, आप चाहो तो फ्यूचर्स में भी कर सकते हैं और ऑप्शंस में भी कर सकते हैं, यानी एफ एन ओ में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। आप इसके बेसिस पे स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो, आप इसके बेसिस पे B T S T trading कर सकते हो। 15 मिनट टाइम फ्रेम को लेके जो भी ट्रेडिंग आपको करना हो वो सारा ट्रेड सेटअप आप यहाँ पे तैयार कर सकते हैं। और कोई भी STOCKS अगर आपका ब्रेकआउट देने वाला है तो उसके बारे में आपको आइडिया मिल जाएगा कि नेक्स्ट डे उसका मूव कैसा होगा। लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशंस है, कुछ कंडीशंस के बेसिस पे हम फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए टाटा एलेक्सी की अगर हम बात करें तो थर्टीन ऑफ सितंबर 2022 की मैं बात कर रहा हूँ। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आप जाके चेक भी कर सकते हो कि यहाँ पे हमें ज़बरदस्त अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिला था। तो इस ब्रेकआउट को हम कैसे पहले आइडेंटिफाई करके, अर्ली आइडेंटिफाई करके हम इसको प्ले कर सकते हैं, इसमें एंट्री कर सकते हैं, इसके लिए हम कैसे पहले से तैयारी कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि इसके लिए हम पहले से तैयारी नहीं कर सकते हैं तो ऐसा सोचना गलत है। इसके लिए आप पहले से तैयारी कर सकते हैं, खुद को आप प्रिपेयर कर सकते हैं। कैसे, वही आपको समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें एक चीज़ आइडेंटिफाई करना है। अब ये चीज़ हमें थोड़ा सा मैनुअली आइडेंटिफाई करना होगा कि कोई पार्टिकुलर STOCKS अगर आपका ओपन होता है 15 मिनट टाइम फ्रेम में, पहला 15 मिनट में वो आपका बिग कैंडल फॉर्म करता है या फिर स्मॉल कैंडल भी हो, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उसके बाद का जो मूवमेंट है वो इस कैंडल के अंदर ही होना चाहिए, इस कैंडल के बाहर नहीं होना चाहिए। यानी लगभग 90% जो मूवमेंट होना चाहिए इस कैंडल के अंदर होना चाहिए। थोड़ा बहुत बाहर मूवमेंट होगा तो ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मैक्सिमम जो आगे का प्राइस मूव करेगा वो इसी के अंदर मूव करेगा। जैसे यहाँ पे अगर हम टाटा एलेक्सी की बात करें, ट्वेल्व ऑफ सितंबर के अगर हम प्राइस एक्शन को देखें 15 मिनट वाले चार्ट में, तो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा पहला कैंडल जो आपका हाई फॉर्म किया और लो फॉर्म किया, उसी के अंदर पूरे दिन प्राइस आपका मूव करता हुआ रह गया और क्लोजिंग भी उसी के अंदर दिया है। अब ये हमें क्या दिखा रहा है, ये हमें दिखा रहा है कि ये जो लेवल है क्रूशियल सपोर्ट के रूप में काम करेगा और ये जो लेवल है ये आपका क्रूशियल रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। और जब आप ये चीज़ देख लेते हैं कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में पहला कैंडल का हाई और लो अगर पूरे दिन ब्रेक नहीं होता या फिर मैक्सिमम टाइम ब्रेक नहीं होता है, तो यहाँ पे हमें इसके हाई और लो को मार्क कर लेना और इसको आगे भी एक्सटेंड कर देना है। अगर इसके लो को ब्रेक करके प्राइस नीचे जाता है तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा गिरावट की उम्मीद कर सकते हैं। अगर इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ और अप साइड मूव की उम्मीद करके हम ऊपर साइड की तरफ प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इसको मैं अब आपको सिस्टमेटिक तरीके से समझाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं हमने ऑलरेडी ड्राइंग करके रखा है। अब देखिए ये आपका ट्वेल्व ऑफ सितंबर को हाई बनाया जो कि रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, ये आपका लो बनाया जो कि सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। अब पूरे दिन प्राइस आपका इसी के बीच में मूव किया। अब हम इंतजार करेंगे अगले दिन, अगर ये आपका हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला तो बाई करेंगे और लो को ब्रेक करके नीचे आया तो हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और अगर हम बाई साइड की तरफ जाएंगे तो ये जो पॉइंट है मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। अगर हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेते हैं तो ये जो पॉइंट होगा ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। तो एसएल जस्ट इसके अपोजिट वाला हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट वो मेरा एसएल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट किधर दिया, अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिया थर्टीन ऑफ सितंबर को मार्केट ओपन होते ही। तो जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, बाई साइड की तरफ क्लियर कट एंट्री ले सकते हैं। और इस कैंडल के लो को भी आप एज ए स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हैं अगर आपको ये एसएल बड़ा लगता है तो। ये आपके चॉइस के ऊपर है, आप जो कैंडल आपका ब्रेक किया है उसके लोएस्ट पॉइंट को एसएल रख दीजिए, या नहीं तो आप इस पॉइंट को भी एसएल के रूप में रख सकते हैं, एसएल के रूप में ट्वीट कर सकते हैं, ये आपके चॉइस के ऊपर है। यहाँ पे थोड़ी सी हमें आज़ादी मिल रही है स्टॉप लॉस रखने का। उसके बाद हम यहाँ पे इस अपसाइड मूव को प्ले करते हुए आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या कर लिया, यहाँ पे हम ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को ही हमने तैयारी कर लिया कि अगर इसके ऊपर जाता है तो अपसाइड में ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, इसके नीचे आता है तो हमें नीचे साइड में अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिलेगा, ब्रेकडाउन हमें देखने को मिलेगा, प्राइस नीचे जाता हुआ दिखेगा। तो इसके लिए हम पहले से तैयार थे और यहाँ पे अपसाइड मूव दिखाया और इस अपसाइड मूव से हम आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं, जबरदस्त प्रॉफिट बना सकते हैं। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो प्राइस यहाँ पे आपका देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त अपसाइड मूव दिखाया। अगर हम लेवल्स की बात करें तो लगभग हम 8960 यानी हम 9000 करीब ले लेते हैं और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे लगभग 200 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया। 200 पॉइंट का अपसाइड मूव का मतलब है, तो यहाँ पे उम्मीद करते हैं कि ये कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जांपल पे आते हैं। अगर आप दूसरे एग्जांपल को देखो तो ये आपका एशियन पेंट्स का 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। इसमें भी आप intraday trading, BTST, swing trading सारा कुछ आप कर सकते हो। और ये जो डेट है आपका सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 2022 का डेट है, सेवनटीन अगस्त 2022 का अगर आप चार्ट को देखो तो इस दिन भी क्या हुआ, पहला कैंडल आपका काफ़ी अच्छा खासा बिग है, ये आपका इसका हाई बना, इस ये आपका लो बना है। उसके बाद प्राइस आपका लगभग पूरे दिन इसी के बीच में मूव करता रहा। यहाँ पे कुछ टाइम के लिए इसको ब्रेक करके नीचे गया था, लेकिन हम क्या करेंगे, कैंडल क्लोज होने का भी इंतजार करेंगे। और देखिए यहाँ पे क्या हुआ, इसके नीचे गया है लेकिन हमें सेलर्स में स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिल रहा है, नीचे में लॉन्ग टेल दिख रहा है। Long tail at the bottom that means to candle colour कुछ भी हो, लेकिन यहाँ पे किसका कंट्रोल रहता है, बायर्स काफी हद तक मार्केट को कंट्रोल किए हुए। और उसके बाद देखिए अपसाइड हमें ग्रीन कैंडल भी देखने को मिला, तो इसलिए यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाना पोजीशंस अवॉइड कर देंगे। उसके बाद क्या किया, इस दिन क्लोजिंग आपका इसी रेंज के बीच में दिया, तो ये STOCKS हमारे वॉच लिस्ट में आ जाएगा। फिर हम एटीन्थ को इसके लो या फिर हाई को ब्रेक करने का वेट करेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, एटीन्थ ऑफ अगस्त की भी अगर हम बात करें तो प्राइस आपका इसी रेंज के बीच में मूव करता हुआ दिख गया, ना ही इसके ऊपर निकला ना ही इसके नीचे निकला है। तो हम जो इंतजार कर रहे थे ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन का, वो हमें देखने को नहीं मिला। जब दो दिन प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज के अंदर या फिर बोल सकते हैं एक पार्टिकुलर कैंडल के अंदर अगर आपका मूव कर रहा है, तो यहाँ पे ये हमें और ज़्यादा ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दिखा सकता है। यानी यहाँ से अगर प्राइस ऊपर गया तो हम मेजर अपसाइड मूव की उम्मीद कर सकते हैं, नीचे गया तो मेजर डाउनसाइड मूव की उम्मीद कर सकते हैं। उसके बाद हम नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर को भी इसको अपने वॉच लिस्ट में रखेंगे और इसके लिए तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर को इसके लो को ब्रेक करके नीचे आया और उसके बाद सेलर्स में स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रहा है। तो हम चाहे तो इस लेवल के आसपास हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। ये जो पॉइंट होगा ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा, या फिर आपको एसएल थोड़ा सा बिग रखना है तो यहाँ पे भी आप एसएल रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये जो हमारा ये परफेक्ट एसएल बनता हुआ दिख रहा है। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, सबसे फर्स्ट इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं और उसके बाद हम सेकंड ये जो टारगेट प्राइस है इस टारगेट प्राइस के लिए भी जा सकते हैं। और आगे अगर हम बात करें तो देखिए प्राइस आपका और अच्छा खासा गिरावट दिखा है, जो भी दोनों हमारा टारगेट प्राइस था उसको हिट कर दिया, यानी प्राइस आपका ऑल द वे 3510 से लेके ये आपका 3400 के करीब आया, यानी यहाँ से भी लगभग हमें 90 पॉइंट का गिरावट देखने को मिला। और ज़्यादा गिरावट भी दिखा सकता, लेकिन हम इतना कोई कंसीडर कर रहे हैं। डैट मीन्स तो यहाँ पे भी हमें लगभग ढाई परसेंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है और ढाई परसेंट का प्रॉफिट ऑप्शंस में अगर आप ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे सफिशियंट रिटर्न मिल जाएगा। फ्यूचर्स में भी आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल जाएगा। डिलीवरी या फिर कहीं पे भी आप ट्रेड करते हैं तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट इस मूव से मिल जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमने डिफरेंट एग्जांपल लिया ताकि ये कॉन्सेप्ट आपको और क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाए। अगर सेम पैटर्न एक और दिन आपको रिपीट होता हुआ दिख रहा है तो यहाँ पे आपको जल्दबाजी नहीं करना। ये जरूरी नहीं है कि अगर प्राइस आपका रेंज में मूव कर रहा है तो अगले दिन हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा। हो सकता है ये रेंज आपका एक्सटेंड भी हो जाए, जैसे यहाँ पे दो दिन हुआ था तो यहाँ पे एक वीक भी देखने को मिल सकता है, लेकिन जितना दिन जाएगा उतना बड़ा हमें ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन अपसाइड या डाउनसाइड में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अब हम कुछ और अलग एग्जांपल पे आना चाहेंगे, वह है आपका एशियन पेंट्स के 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आना चाहेंगे।
उससे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है तो इसके लिए हमने एक स्पेशल कोर्स डिजाइन कर रखा जहां पे आप टेक्निकल एनालिसिस के बारे में पूरा बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सारा इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं, सारा नॉलेज गैदर कर सकते हैं और वो सब कुछ सीखने के बाद आप खुद से ये सारा ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म कर सकते हैं और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के बेसिस पे अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं। अगर आपको वो कोर्स सीखना है तो आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस ऐप को डाउनलोड करके आप हमारा कोर्स देख सकते हैं। टेक्निकल एनालिसिस के अलावा वहां पे आपको फ्यूचर्स ऑप्शन से रिलेटेड भी कोर्स मिलेगा, बाकी कैंडल स्टिक से रिलेटेड भी कोर्स मिलेगा और पूरा स्टॉक मार्केट से related from basic to advance वो सारे कोर्स भी आपको मिलेंगे। वहाँ पर विजिट करके कोर्स को जरूर देखिए और जो भी कोर्स पसंद आता है आप उसको इनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और ये जो चार्ट है आपका एशियन पेंट का 15 मिनट का चार्ट है और देख सकते हैं डेट है आपका फोर्टीन ऑफ सितंबर 2022। आप चार्ट पे भी जाके आप चेक कर सकते हैं। तो इस दिन के अगर आप चार्ट को देखो तो एशियन पेंट्स में भी हमें पहला 15 मिनट में काफ़ी बिग कैंडल देखने को मिला है और ये कैंडल का लो बना है और ये कैंडल का हाई बना है। अब इतना बिग कैंडल बनने के बाद ऑब्वियस सी बात है कि प्राइस आपका इसके बीच में मूव करता हुआ दिखेगा और वही चीज हमें चाहिए था, प्राइस आपका इसके बीच में पूरा फिफ्टींथ ऑफ सितंबर तक मूव करता हुआ दिखा। उसके बाद क्या हुआ, फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को जब प्राइस क्लोज हुआ तो यहाँ पे हमने एक और पैटर्न को आइडेंटिफाई किया। क्या पैटर्न आइडेंटिफाई किया कि इसके रेजिस्टेंस लाइन के करीब प्राइस आपका एक और रेंज बना रहा इस कैंडल के अंदर ही। देख सकते हैं ये जो है ये इसका सपोर्ट लाइन बन गया और ये जो है ये इसका रेजिस्टेंस लाइन बन गया है। तो यानी यहाँ पे क्या चल रहा है, यहाँ पे आपका एक डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी आता हुआ हमें क्लियर कट दिख रहा है इस कैंडल के अंदर ही। तो यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, इसके लो को मार्क कर सकते हैं और हाई को मार्क कर सकते हैं। और जैसे ही लो को ब्रेक करके नीचे जाएगा हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो इसका भी वही हाई है, तो यहाँ पे हम बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या हुआ, इसके लो को ब्रेक करके नीचे आया नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 2022 को। तो यहाँ पे हम डेफिनेटली सेल साइड की तरफ जाएंगे और ये जो है ये हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। इसको हिट नहीं किया लेकिन क्लोजिंग आपका इसी के आसपास दिया, यानी यहाँ पे हम अल्टीमेट प्रॉफिट साइड की तरफ रहेंगे। लेकिन अगर हम प्रीवियस कॉन्सेप्ट की बात करें तो जो हम कॉन्सेप्ट फॉलो करें उस पर तो हम टिके रहेंगे, लेकिन उसके बाद अगर हमें कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिल जाता है तो इसके बेसिस पे भी हम अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं। और जो हम इन्फॉर्मेशन के ऊपर बात कर रहे थे वो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, सिक्सटीन फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को भी इसका जो लो था उसको ब्रेक करके नीचे नहीं गया। अब प्राइस नीचे आ गया तो लो ब्रेक करने के चांसेस हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम सिक्सटीन ऑफ सितंबर को भी वेट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे देखिए सिक्सटीन ऑफ सितंबर को इसको ब्रेक करके नीचे गया तो जो कैंडल ब्रेक किया उसका हाईएस्ट पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अपना सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। फिर हम बिग टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं और यहाँ पे आप इसका इस्तेमाल स्विंग ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं, इसलिए आप इसको चाहो तो कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो ट्रेलिंग एसएल के जरिए, ठीक है। ट्रेलिंग एसएल के जरिए इसको कैरी फॉरवर्ड भी किया जा सकता। और उसके बाद देखिए अगर हम इसके बाद भी सेल साइड की तरफ जाते हैं तो हमें अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला। ऑल द वे प्राइस आपका 1380 या फिर 1370 से ले लीजिए, वहां से ऑल द वे ये आपका 3250 के करीब आता हुआ दिखा है, यानी लगभग आपका 120 पॉइंट का गिरावट दिखा है। और 120 पॉइंट का गिरावट का मतलब है कि यहाँ पे हमें आसानी से 4% का रिटर्न मिलता हुआ दिख गया। अगर हम इसके बाद ट्रेड लेते हैं तो, अगर आप इससे पहले ट्रेड ले लेते हैं ऊपर में ही यहीं पे, तो आपको और ज़्यादा रिटर्न मिलता हुआ दिख जाएगा। लगभग आपको 4.5% टू 5% तक का रिटर्न आपको यहाँ पे मिलता हुआ दिख जाएगा। तो ये सारा ट्रेड सेटअप हम अपने तैयार कर सकते हैं और आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस इस तरह का STOCKS में हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा और उस मोमेंटम को कैच करते हुए, उस मोमेंटम पे राइड करते हुए हम प्रॉफिट बना सकते हैं। बस यहाँ पे आपको ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, आपको बस जो हमने कैंडलस्टिक बताया वो कैंडलस्टिक आइडेंटिफाई करना होगा और प्राइस आपका उसी के अंदर मूव करना चाहिए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये एनालिसिस समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि इस तरह के कंटेंट हम आगे भी आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।